Hello and welcome everyone, आप सभी का हमारे एजुकेशनल प्लेटफॉर्म Competition Community में एक बार फिर से स्वागत है। मैं धीरज यादव यहाँ पे आज एफटीआर सीरीज का रीजनिंग सेक्शन में पार्ट फोर डिस्कस करने वाला हूँ। अगर हम बात करें टॉपिक्स की तो टॉपिक्स आपको ऑलरेडी थंबनेल में मेंशन किए जा चुके हैं, लेकिन एक बार फिर से हम देखेंगे कि आज हम लोग यहाँ पे कौन-कौन से टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे हम लोग डिस्कस करने वाले हैं घड़ी, दूसरा हम लोग यहाँ पे डिस्कस करेंगे कैलेंडर, नेक्स्ट वन पासा, घन, उसके बाद हम लोग यहाँ पे डिस्कस करेंगे लुप्त संख्या या फिर मिसिंग नंबर, और last one is your number series यानी कि संख्या, अ, संख्या श्रृंखला। क्लियर? तो आज के सेशन का पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आ चुका है। अगर हम बात करें इस प्रश्न की तो यहाँ पे आपसे पूछा गया है प्रत्येक 60 मिनट में मिनट की सुई डैश मिनट तेज होती है घंटे की सुई से। वैसे तो आप इस क्वेश्चन का आंसर ओरली कर सकते हैं, लेकिन इससे पहले कि हम इस क्वेश्चन को डिस्कस करें हम क्लॉक से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स को भी यहाँ पे डिस्कस करेंगे। तो यदि हम बात करें क्लॉक की तो ये हो गया 12 6 3 9 10 11 1 2 4 5 7 8। बहुत ज़्यादा डिटेल में तो नहीं, लेकिन जो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट यहाँ पे फैक्ट्स हैं या इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स हैं उनको मैं फटाफट से डिस्कस कर लेता हूँ। तो सबसे पहले अगर हम बात करें यहाँ पे हैंड्स की, तो बेसिकली यहाँ पे जो आपसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो आपके मिनट हैंड और आवर हैंड पर बेस्ड क्वेश्चन होते हैं। तो इन्हीं हैंड्स पर हम यहाँ पे क्या करेंगे, कुछ बेसिक डिस्कशन करेंगे। तो सबसे पहले अगर हम बात करें मिनट हैंड की, सबसे पहले अगर हम बात करें मिनट हैंड की, तो मिनट वाली जो आपकी सुई है वो क्या होता है, एक घंटे में 360 डिग्री का कोण बनाती है, यानी कि एक घंटे में 360 डिग्री का एंगल क्या करती है, कवर करती है। तो यानी कि हम सबसे पहले बात करेंगे यहाँ पे मिनट हैंड की। सबसे पहले हम यहाँ पे बात करेंगे किसकी, हम लोग यहाँ पे बात करेंगे मिनट वाली सुई की, यानी कि मिनट वाली सुई की अगर हम बात करें तो जो आपकी मिनट वाली सुई है वो आपका 360 डिग्री का कोण बनाती है। 360 डिग्री का कोण कितने मिनट में, 60 मिनट में, यानी कि 60 मिनट में आपका 360 डिग्री का कोण बनाती है। यानी कि अगर हम बात करें 60 मिनट के दौरान वो क्या करती है, 12 डिवीजन से होकर के गुजरती है। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कि 12 उसके क्या है, भाग हैं, और इन 12 भागों से यानी कि 12 डिवीजन से होकर के जाएगी। तो यानी कि 60 मिनट में आप देखेंगे कि क्या होते हैं, 12 डिवीजन होते हैं, यानी कि ईच डिवीजन, हर एक डिवीजन की जो वैल्यू हो गई, हर एक डिवीजन का जो मान हो जाएगा वो कितना हो जाएगा, 30 अंश, यानी कि 30 डिग्री हो जाएगा।
हर एक डिवीज़न में यहाँ पे आपको पाँच सब डिवीजन देखने को मिलते हैं, यानी कि ईच सब डिवीज़न को जो हम इंडिकेट करेंगे वो किससे इंडिकेट करेंगे, मिनट से इंडिकेट करेंगे। यानी कि हम कह सकते हैं इसमें क्या होते हैं, पाँच मिनट होते हैं, जिससे आपको ये क्लियर हो गया कि हर एक मिनट में, हर एक मिनट में आपकी जो मिनट वाली सुई है वो कितने डिग्री का कोण बनाती है, तो वो आपका बनाती है छः डिग्री का कोण। यानी कि मिनट वाली सुई एक मिनट में छः डिग्री का कोण बनाती है और जब मिनट वाली सुई साठ मिनट चलती है तो इसको हम लोग नोट डाउन करके लिख लेंगे। जो आपकी मिनट वाली सुई है, यानी कि जो आपका मिनट वाली सुई यानी कि मिनट हैंड, वो एक मिनट में छः डिग्री का कोण बनाती है। छः डिग्री का कोण कितनी देर में, एक मिनट में। क्लियर। अब हम लोग बात कर लेंगे यहाँ पे घंटे वाली सुई के बारे में। तो अब हम लोग यहाँ पे बात करेंगे घंटे वाली सुई के बारे में, यानी कि आवर हैंड के बारे में। क्लियर। तो यदि हम आवर हैंड की बात करें तो जब आपका आवर मिनट हैंड क्या करता है, 60 मिनट चलता है, यानी कि 360 डिग्री का एंगल बनाता है, तो आपकी जो घंटे वाली सुई है वो 60 मिनट में कितने डिग्री का एंगल बनाती है, तो 60 मिनट में आपकी 30 डिग्री का एंगल बनाती है। कौन, घंटे वाली सुई, कितनी देर में, 60 मिनट में। तो यानी कि जब हम एक मिनट की वैल्यू देखेंगे तो एक मिनट की वैल्यू क्या हो जाएगी आपकी थर्टी बाई सिक्सटी डिग्री, यानी कि thirty by sixty degree which will be equals to, जो कि आपके क्या होगी, एक बटे दो डिग्री के बराबर होगी या फिर आधा डिग्री के बराबर होगी। तो यहाँ से ये निकल के आया कि जो आपका आवर हैंड है, जो आपकी घंटे वाली सुई है, वो एक मिनट में आधे डिग्री का एंगल बनाती है, यानी कि एक मिनट में कितने डिग्री का एंगल बनाती है, आधे डिग्री का एंगल बनाती है। तो यहाँ से हम देखें तो जो आपकी मिनट वाली सुई है, जो आपकी मिनट वाली सुई है वो आपके घंटे वाली सुई के मुकाबले 12 गुना क्या है, तेज है। 12 गुना क्या है, तेज है। कौन सी, मिनट वाली सुई किसके कंपैरिजन में, घंटे वाली सुई के कंपैरिजन में। तो ये तो हो गई एक बात। अब यहाँ पे अगर हम कुछ बेसिक बात करें जो कि आपसे डायरेक्टली क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो यहाँ पे आपसे डायरेक्टली क्वेश्चन पूछा जाता है कि एक घंटे में मिनट वाली सुई और अगर हम बात करें घंटे वाली सुई के बीच में यदि 90 डिग्री का कोण जो है वो दो बार बनता है तो 24 घंटे में या 12 घंटे में कितनी बार बनेगा, तो इस पर भी हम बात करेंगे। 0 डिग्री का कोण, 180 डिग्री का कोण और 90 डिग्री का कोण। यानी कि हम बात करें यदि 0 डिग्री के कोण के बारे में, यानी कि हम बात करें यदि 0 डिग्री के कोण के बारे में, तो यहाँ पे देख रहे हैं आप कि जैसे कि अभी 12 बजे दोनों सुइयों के बीच में 0 डिग्री का कोण बना है। एग्जैक्ट 12 बजे अगर हम बात करें तो 0 डिग्री का कोण बना है। अगली बार ये 0 डिग्री का कोण कब बनेगा, क्या एक बजे बनेगा? नहीं, एक बजे 0 डिग्री का कोण नहीं बनेगा, क्योंकि आपकी जो घंटे वाली सुई है वो क्या हो जाएगी, एक पे चली जाएगी, जबकि आपकी मिनट वाली सुई क्या हो जाएगी, बारह पे आ जाएगी। यानी कि देखा जाए तो एक घंटे में ओवरलैप करना चाहिए था, लेकिन ओवरलैप करते नहीं है। क्यों नहीं करते हैं? क्योंकि आपकी जो घंटे वाली सुई है वो भी मिनट की दिशा में क्या करती है, कुछ दूरी तय करती है। यानी कि इनको जो ओवरलैप करने में जो समय लगेगा, दोबारा से इनको संपाती होने में जो समय लगेगा वो लगेगा आपका पैंसठ मिनट पाँच बटे ग्यारह। पैंसठ मिनट पाँच बटे ग्यारह लगेगा। यानी कि अगर हम बात करें एक दोनों सुइयों के बीच में जो ज़ीरो डिग्री का कोण बनता है वो क्या बनता है, पैंसठ मिनट पाँच बटे ग्यारह पर बनता है। इतने समय के बाद ज़ीरो डिग्री का कोण बनता है। तो यानी कि अगर हम बात करें बारह घंटों में, बारह घंटों में कितनी बार बनेगा, तो ये आपका बनेगा ग्यारह बार। इसको आप देख भी सकते हैं, यदि आप इसको ग्यारह से मल्टीप्लाई करते हैं तो जो वैल्यू आ जाएगी वो आपकी बारह घंटे यानी कि सात सौ बीस मिनट के बराबर आ जाएगी। देखिए ये हो जाएगा आपका सात सौ पंद्रह प्लस पाँच सात सौ बीस बटे ग्यारह, ग्यारह से ग्यारह कैंसिल हो जाएगा, यानी कि सात सौ बीस मिनट, यानी कि बारह घंटे की अगर हम बात करें तो बारह घंटे में जो ज़ीरो डिग्री का कोण बनता है वो आपका बनता है ग्यारह बार। इसी प्रकार यदि आपसे पूछ लिया जाएगा चौबीस घंटे में कितनी बार बनता है, तो चौबीस घंटे में आपका बनेगा बाईस बार। फिर हम बात कर लेते हैं 180 डिग्री के कोण की, तो 180 डिग्री का कोण भी आपका बनेगा कितने देर के बाद, पैंसठ होल पाँच बटे ग्यारह मिनट के बाद, यानी कि ये भी आपका 12 घंटे में बनेगा कितनी बार, 11 बार बनेगा। और अगर हम बात करें 24 घंटे की, तो 24 घंटे में ये बनेगा आपका 22 बार। यदि हम बात करें 90 डिग्री के कोण की, तो 90 डिग्री के कोण की बात करेंगे तो जैसे कि मैंने आपको बताया कि यहाँ पे ईच डिवीजन की जो वैल्यू है, ईच डिवीजन का जो मान है वो कितना है, 30 डिग्री है, यानी कि तीन डिवीजन का मान कितना हो जाएगा, 90 डिग्री हो जाएगा। तो दोनों सुइयों के बीच में एक घंटे में दो बार ऐसा मूवमेंट आएगा जब इनके बीच क्या होगा, तीन डिवीजन का गैप होगा, यानी कि एक घंटे में दो बार बनाएंगे। लेकिन अगर हम बात करें बारह घंटे की, तो बारह घंटे में ये बनेगा बाईस बार, क्योंकि वो टाइम एग्जैक्ट नहीं होता है, इसको मैंने जैसे कि डिस्कस किया है। और अगर हम बात करें चौबीस घंटे में, तो चौबीस घंटे में ये बनाएगा चौवालीस बार। क्लियर? अभी आपको फिलहाल इतना याद रखना है, बाकी मैंने कॉन्सेप्ट जब मैंने डिटेल में कोर्स यहाँ पे कवर अप किया वहाँ पे मैंने सारी चीज़ें बिल्कुल डिटेल में बताई हैं। अब यहाँ पे कुछ और जो फैक्ट्स आपको याद रखने हैं, जो पॉइंट आपको याद रखने हैं, तो ध्यान ये देना है, जब कभी भी आप क्या करेंगे, जब कभी भी आप दिए गए समय पे एंगल निकालेंगे, जब कभी भी आप दिए गए समय पे क्या निकालेंगे, एंगल निकालेंगे, तो आपको केवल ये ध्यान रखना है कि जो आपकी घंटे वाली सुई है वो मिनट वाली सुई से आगे है अथवा पीछे है। जैसे यहाँ पे मैं एक अगर टाइम ले लेता हूँ, मैंने कहा दो बज के पंद्रह मिनट, मैंने कहा दो बज के पंद्रह मिनट, तो ध्यान दीजिए दो बजे जो घंटे वाली सुई होगी वो दो पे होगी, जबकि आपकी मिनट वाली सुई होगी वो कहाँ पे होगी, तीन पे होगी। लेकिन अगर आप बात करेंगे घंटे वाली सुई की, तो घंटे वाली सुई एग्जैक्टली दो पे नहीं होगी, एग्जैक्टली दो पे कब रही होगी, जब मिनट वाली सुई आपकी बारह पे रही होगी।
तो यदि हम बात करें दो बज के पंद्रह मिनट तो एक सुई दो पे दूसरी तीन पे कितने डिवीजन का गैप है? तो गैप है यहाँ पे एक डिवीजन का, यानी कि एंगल बनना चाहिए कितने डिग्री का? तो एंगल बनना चाहिए तीस डिग्री का। लेकिन चूंकि आपका मिनट हैंड पंद्रह मिनट चल गई तो एक मिनट में जो आपका आवर हैंड चलता है वो चलता है आधा डिग्री, यानी कि पंद्रह मिनट में चलेगा साढ़े सात डिग्री। अब ये बताइए कि ये मिनट की तरफ चलेगा कि मिनट से दूर चलेगा? तो जी ये मिनट की तरफ चलेगा। और अगर हम बात करें तीस में से आप साढ़े सात माइनस करते हैं तो ये बनता है आपका बाईस दशमलव पाँच डिग्री। इसी प्रकार यदि हमने टाइम दे दिया आपको चार बज के दस मिनट, इसी प्रकार यदि हमने टाइम दे दिया आपको चार बज के दस मिनट, तो ध्यान दीजिएगा एक सुई यानी कि हम बात करेंगे घंटे वाली सुई की, तो घंटे वाली सुई होगी चार पे, जबकि आपकी मिनट वाली सुई होगी दो पे। मिनट वाली सुई तो एग्जैक्टली दो पे होगी, लेकिन घंटे वाली सुई एग्जैक्टली चार पे नहीं होगी, क्योंकि जब ये बारह पे थी तब तो ये एग्जैक्टली चार पे थी, लेकिन ये दस मिनट चली तो हर एक मिनट के साथ आधा डिग्री आपकी घंटे वाली सुई भी क्या करी होगी, आगे चल गई होगी। यानी कि हम बात करें यहाँ मिनट हैंड और आवर हैंड के बीच बनने वाले एंगल की, तो यहाँ पे जो आपका एंगल बनेगा दो डिवीजन का गैप है, बनना चाहिए साठ डिग्री। चूंकि ये दस मिनट चला है तो ये पाँच डिग्री आगे चली गई होगी, तो साठ प्लस पाँच यानी कि पैंसठ डिग्री यहाँ पे क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। इसी प्रकार जब हम आपको बात करेंगे दिए गए एंगल पे समय ज्ञात करना, तो वहां पे आपको केवल और केवल एक वैल्यू याद रखनी है और वो वैल्यू क्या है, बारह बटे ग्यारह। इसका यूज करना भी हम जानेंगे। तो चलिए हम लोग आते हैं वापस से प्रश्न के ऊपर और बात करते हैं दिए गए क्वेश्चन की। जैसा कि क्वेश्चन आपको स्क्रीन पर दिया गया है कि मिनट हैंड एक घंटे में घंटे वाली सुई से कितने मिनट तेज होती है, तो जैसा कि यहाँ पे आपने देखा कि मिनट हैंड क्या, जो इनकी स्पीड का रेशियो है, जो इनकी स्पीड का रेशियो है वो किसका है, ट्वेल्व इस टू वन का है। यानी कि इसका अगर हम डिफरेंस लें तो कितना आएगा, ग्यारह आएगा, और एक की वैल्यू किसके बराबर है, पाँच के बराबर है, तो ग्यारह की वैल्यू किसके बराबर हो जाएगी, पचपन के बराबर हो जाएगी। यानी कि एक घंटे में जो इनके मिनट का गैप होगा वो कितने का होगा, पचपन का होगा। ऐसे भी आप देख सकते हैं कि जब हमने बारह से स्टार्ट किया तो दोनों सुइयां बारह पे थी, उसके बाद जब आपकी मिनट वाली सुई दोबारा से बारह पे पहुंची तो आपकी घंटे वाली सुई कहाँ पहुंच गई, एक पे पहुंच गई। यानी कि उनके बीच जो डिफरेंस आएगा वो कितने का आएगा, पचपन मिनट का आएगा। यदि इसको हम कोण के टर्म में देखें तो वहां पे जो कोण बनेगा वो कितने डिग्री का, यानी कि कोण का जो डिफरेंस आएगा वो कितने डिग्री का आएगा, तो माइनस तीस कर दीजिए, यानी कि तीन सौ तीस डिग्री का डिफरेंस आएगा। बात कर लेते हैं हम यहाँ पे अगले प्रश्न की। अगला प्रश्न जो आपका है वो घड़ी पर ही बेस्ड है, लेकिन यहाँ पे ये जल प्रतिबिंब से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा गया है। तो ध्यान दीजिए, जब कभी भी आपसे जल प्रतिबिंब पर आधारित प्रश्न पूछा जाएगा तो आपको क्या वैल्यू याद रखनी है, अट्ठारह तीस। और जब कभी भी आपसे दर्पण प्रतिबिंब पर आधारित वैल्यू पूछेगा तो आपको क्या वैल्यू याद रखनी है, ग्यारह साठ।
क्लियर? अब आपको कोई भी समय दिया जाए, यदि आपसे पूछा जाता है जल प्रतिबिंब यानी कि वाटर इमेज पूछा जाता है तो आप इसमें से क्या करेंगे, उस वैल्यू को माइनस कर देंगे। और यदि आपसे दर्पण प्रतिबिंब यानी कि मिरर इमेज पूछा जाता है तो आप इस वाले नंबर से क्या करेंगे, वैल्यू को माइनस कर देंगे। यदि हम बात करते हैं तीन बज के तेरह मिनट की, यदि हम बात करते हैं तीन बज के तेरह मिनट की तो अट्ठारह में से जब आप तीन घटाओगे तो बचेगा पंद्रह और तीस में से तेरह घटाओगे तो बचेगा सत्रह, यानी कि तीन बज के सत्रह मिनट आएगा। लेकिन इन केस आपका जब मिनट क्या कर जाता है, तीस से ज़्यादा हो जाता है। इन केस आपका मिनट क्या कर जाता है, तीस से ज़्यादा हो जाता है। जैसे हमने कहा यहाँ पे तीन बज के हमने कहा तैंतीस मिनट आपको घटाना है, हमने कहा तीन बज के तैंतीस मिनट आपको घटाना है, तो उस केस में क्या होगा, यहाँ से आप क्या करेंगे, कैरी ले जाएंगे और जैसे यहाँ से आप कैरी ले जाएंगे तो ये वैल्यू आपकी बन जाएगी कितनी, तो ये वैल्यू बन जाएगी आपकी सत्रह और जो मिनट है वो बन जाएगा आपका नब्बे, क्योंकि ये घंटा है और जब घंटे को आप मिनट में कन्वर्ट करते हैं तो साठ में वो क्या होता है, कन्वर्ट हो जाता है, यानी कि यहाँ पे मिनट हो गए। अब आपको घटाना है क्या, तीन बज के तैंतीस मिनट, तो यहाँ पे जो आपकी वैल्यू बनेगी वो कितनी बन जाएगी, यहाँ पे जो आपकी वैल्यू बन जाएगी वो बन जाएगी सत्तावन और यहाँ पे जो आपकी वैल्यू बन जाएगी सत्रह में से तीन गए चौदह, यानी कि दो बज के सत्तावन मिनट, दो बज के सत्तावन मिनट। क्लियर। इसी प्रकार यदि हम बात करते हैं किसकी, हम बात कर लेते हैं दर्पण प्रतिबिंब की, यानी कि इस पर्टिकुलर अगर हम क्वेश्चन के लिए देखें तो इस पर्टिकुलर के लिए क्वेश्चन के लिए जो आपका आंसर होगा वो क्या होगा, यहाँ पे आपको घटाना है था कितना, तीन बज के तेरह मिनट, तो यहाँ पे बचेगा आपका सत्रह और यहाँ पे बचेगा आपका पंद्रह, यानी कि तीन बज के सत्रह मिनट आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए। लेकिन हम बात कर लेते हैं यहाँ पे दर्पण प्रतिबिंब की। जैसे मान लेते हैं इसी समय को हमें बताना हो कि इसमें दर्पण प्रतिबिंब में बताना हो तो हम क्या करेंगे, इसमें से वैल्यू को माइनस कर लेंगे, यानी कि साठ में से तेरह गए आपके बचे सैंतालीस और ग्यारह में से तीन गए बचे आठ, यानी कि आठ बज के सैंतालीस मिनट आपको किसमें दिखाई देगा, दर्पण में दिखाई देगा। तो जब आपसे कोई भी समय पूछा जाता है और उसका दर्पण प्रतिबिंब आपको बताना होगा तो आप क्या करेंगे, इलेवन सिक्सटी में से माइनस करेंगे, और यदि आपको क्या करना होगा उसका जल प्रतिबिंब बताना होगा तो आप क्या करेंगे, उसको अट्ठारह तीस में से क्या कर देंगे, माइनस कर देंगे। अब यहाँ पे बात करते हैं हम अगले प्रश्न की। यदि हम अगले प्रश्न की बात करें तो पूछा गया है पाँच तीस से छह के बीच, यानी कि हम यहाँ पे बात कर लेते हैं पाँच तीस से छह के बीच, यानी कि ये हो गया आपका बारह, ये हो गया तीन, छः, नौ, दस, ग्यारह, एक, दो, चार, पाँच, सात, आठ। क्लियर। अब बोल रहा है पाँच तीस से, यानी कि जो आपका आवर हैंड है वो कहाँ होगा, पाँच पे होगा, और जो मिनट हैंड है वो अभी छह पे है। अब इसके बाद इनके बीच में 90 डिग्री का कोण कब बनेगा, यानी कि 90 डिग्री का मतलब क्या हो गया, तीन डिवीजन का गैप। तीन डिवीजन के गैप की बात करें तो एक सुई पांच पे है, दूसरी कहाँ होनी चाहिए, आठ पे होनी चाहिए। लेकिन जब ये सुई आठ पे आएगी तो क्या ये एग्जैक्टली पांच पे रुकी रहेगी? ये एग्जैक्टली पांच पे नहीं रुकी रहेगी। इसके लिए मैंने आपको एक वैल्यू बताया था, वैल्यू क्या थी आपकी बारह बटे ग्यारह, यानी कि जहां बनना चाहिए, जो आपके एक दिमाग में इमेज बनती है कि 90 डिग्री के लिए क्या होगा, पांच डिवीजन का सॉरी तीन डिवीजन का गैप होगा, और तीन डिवीजन का गैप एक सुई पांच पे है तो दूसरी कहाँ होगी, आठ पे होगी। यानी कि जितने भी मिनट होंगे उस मिनट को आपको मल्टीप्लाई कर देना है इस वैल्यू में। यानी कि ये था आपका 40, जब आप इसको मल्टीप्लाई करोगे तो ये बन जाएगा आपका फोर एट्टी बाई इलेवन, और जब आप इसको सॉल्व करते हैं तो ये बन जाएगा आपका forty three whole seven by eleven, यानी कि पाँच बज के चालीस मिनट पे बनना चाहिए था, लेकिन ये बनेगा कहाँ, पाँच बज के तिरालीस मिनट सात बटे ग्यारह पे, यानी कि ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा आपका सही उत्तर इस पर्टिकुलर क्वेश्चन के लिए। क्लियर? तो जब कभी भी कोई भी टाइम पूछा जाए, जैसे मान लेते हैं हमने कहा आपसे कि एक से दो के बीच में, चलिए यहाँ पे निकाल के दिखाते हैं, हमने कहा एक से दो के बीच में दोनों सुइयों के बीच में 90 डिग्री का कोण, 180 डिग्री का कोण और 0 डिग्री का कोण कितने समय पे बनेगा। क्लियर? तो यहाँ पे हम इन तीनों वैल्यूज को निकालेंगे यहाँ पे फटाफट से, देखिए कैसे। जैसे हमने कहा एक से दो के बीच में, तो सबसे पहले तो ये हो गया आपका एक बजे का टाइम। क्लियर? अब यदि हम बात करते हैं एक से दो के बीच में, सबसे पहले हम बात कर लेते हैं 90 डिग्री के कोण की। यदि आप 90 डिग्री के कोण की बात करते हैं तो 90 डिग्री के कोण का मतलब हो गया तीन डिवीजन का गैप। तो एक सुई यदि एक पे है तो दूसरी तीन डिवीजन के गैप यानी कि चार पे होगी तो भी आपका 90 डिग्री का कोण बनेगा, और माइनस तीन करोगे यानी कि यहाँ पे दस पे होगी तो भी आपका 90 डिग्री का कोण बनेगा। तो यानी कि जब हम बात करेंगे चार पे होगी तो मिनट कितने होंगे, बीस। तो मिनट कितने होंगे, बीस। तो बीस को आपको मल्टीप्लाई करना होगा किससे, बारह बटे ग्यारह से, यानी कि इसकी वैल्यू आ जाएगी चार बज के इक्कीस मिनट नौ बटे ग्यारह। क्लियर? और अगर हम दूसरी बात करें तो चार यानी कि एक बज के पचास मिनट की हम बात करें, एक बज के हम पचास मिनट की बात करें तो एक बज के पचास मिनट को आपको किससे मल्टीप्लाई कर देना होगा, पचास को आप मल्टीप्लाई करेंगे बारह बटे ग्यारह से, जिसकी वैल्यू आ जाएगी छह सौ बटे ग्यारह, जो कि बराबर किसके होगा, fifty four whole six by eleven के, जो कि बराबर होगा किसके, fifty four whole six by eleven के। इसी प्रकार हम बात करें यदि 180 डिग्री का कोण कब बनेगा, तो 180 डिग्री का मतलब 6 डिवीजन का गैप, तो यानी कि एक में 6 जोड़ोगे तो 7, यानी कि वैल्यू कितनी आ जाएगी 35।
तो एक बज के पैंतीस मिनट को आप मल्टीप्लाई करोगे किससे? बारह बटे ग्यारह से। तो इसको जब आप बारह से मल्टीप्लाई करोगे तो बारह तिहाई छत्तीस और बारह पंचे साठ, यानी कि चार सौ बीस बटे ग्यारह। इसको जब आप काटोगे तो यहाँ पे बचेगा फोर्टी टू है तो तैंतीस जाएगा तो बचेगा कितना? नौ। हाँ सही है, thirty eight whole two by eleven आ जाएगी आपकी वैल्यू। क्लियर? तो यानी कि बनेगा कब? अड़तीस मिनट दो बटे ग्यारह पे। इसी प्रकार हम बात करते हैं ज़ीरो डिग्री की, यानी कि एक बजे से दो बजे के बीच दोनों सुइयों के बीच में ज़ीरो डिग्री का कोण कब बनेगा? तो बनेगा एक बज के पांच मिनट पे, जिसको आप मल्टीप्लाई करोगे किससे? बारह बटे ग्यारह से। तो बारह बटे ग्यारह से जब आप मल्टीप्लाई करोगे तो ये बनेगा five whole five by eleven. Clear? तो देखा आपने कि किस प्रकार से आप अगर बेसिक आपको क्लॉक का पता है तो कैसे आप केवल और केवल ट्वेल्व बाई इलेवन वैल्यू याद करके आपके दिए गए समय पे एंगल ज्ञात करना या दिए गए एंगल पे समय ज्ञात करने के लिए जो मैंने आपको बताया था, समय पे एंगल ज्ञात करने के लिए बारह बटे ग्यारह और दिए गए समय पे एंगल ज्ञात करने के लिए आपको मैंने बताया दोनों का कॉन्सेप्ट छह डिग्री और हाफ डिग्री का। यहाँ पे यदि हम बात करें अगले प्रश्न की तो पूछा है तीन मिनट में एक घड़ी पांच सेकंड, यहाँ पे आपका होगा पांच सेकंड तेज है और इसे सुबह आठ बजे सेट किया जाता है, उसी दिन रात के दस बजे क्या समय दिखाएगी? तो ध्यान दीजिए, सबसे पहले ऐसे प्रश्नों को हमें हल करने के लिए समय अंतराल निकालना आना चाहिए, यानी कि हमें क्या आना चाहिए, हमें टाइम इंटरवल निकालना आना चाहिए। यदि हम बात करें यहाँ मॉर्निंग एट ए एम से, यानी कि सुबह आठ बजे से रात दस बजे तक के बीच का जो टाइम इंटरवल होगा, यानी कि जो समय अंतराल होगा, तो चार घंटे तो यहाँ हो जाएंगे बारह बजे तक और फिर दस घंटे, यानी कि टोटल जो होगा यहाँ पे चौदह घंटे का क्या होगा, समय अंतराल होगा। चौदह घंटे का क्या होगा, समय अंतराल होगा। और यदि एक, यानी कि ये तीन मिनट में पांच सेकंड तेज हो रही है तो एक घंटे में कितना तेज होगी, तो इंटू ट्वेंटी कर देंगे और यहाँ भी क्या कर देंगे, इंटू ट्वेंटी कर देंगे। तो यानी कि ये एक घंटे में सौ सेकंड तेज हो जाएगी, तो चौदह घंटे में, चौदह घंटे में कितना हो जाएगी, चौदह सौ सेकंड क्या हो जाएगी, तेज हो जाएगी। और इन चौदह सौ सेकंड को हम क्या करेंगे, मिनट में कन्वर्ट कर लेंगे। तो यहाँ पे आप देखेंगे कि जो आपके मिनट होंगे यानी कि एक सौ चालीस, इसमें आप देखेंगे कि ये हो जाएगा आपका छः दूनी बारह बचेगा दो छः त्रिक अट्ठारह, यानी कि तेईस मिनट तो आपके पूरे पूरे हो जाएंगे और बचेंगे आपके बीस सेकंड, और बचेंगे आपके बीस सेकंड, यानी कि हो जाएगा समय आपका दस बज के तेईस मिनट बीस सेकंड। क्लियर? दस बज के तेईस मिनट बीस सेकंड। क्लियर? चलिए बात करते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की। दिया गया है रमेश ने अपने दादाजी की घड़ी को गुरुवार को ठीक सुबह दो बजे क्या किया, सेट किया। यानी कि बात कर रहे हैं हम किसकी, टू ए एम की। हम बात कर रहे हैं टू ए एम की। दिन क्या है आपका, गुरुवार। दिन क्या है आपका, गुरुवार, यानी कि थर्सडे। और अगला आपको जो समय दिया गया, लेकिन वह यह नहीं जानता था कि घड़ी हर तीन घंटे में बीस सेकंड क्या हो जाती है, आगे हो जाती है। शुक्रवार रात साढ़े छह बजे घड़ी कितना समय दिखाएगी, यानी कि यहाँ टाइम कितना दिया है, छह बज के तीस मिनट और ये दिन आपका है क्या, शुक्रवार। क्लियर। चलिए अब यहाँ पे हम बात करेंगे किसकी, समय अंतराल की। तो दो बजे गुरुवार से दो बजे शुक्रवार तक जाओगे तो हो जाएंगे चौबीस घंटे, और दो ए एम से जब आप क्या करोगे दोपहर के बारह ए एम तक आओगे, दोपहर सॉरी दोपहर के बारह पी एम तक आओगे तो जो आपका समय हो जाएगा वो हो जाएगा कितना, प्लस दस घंटे और, यानी कि हो जाएंगे आपके पास कितने, चौंतीस घंटे। और उस बारह से साढ़े छह तक आओगे तो साढ़े छह घंटे और, यानी कि चालीस घंटे तीस मिनट या चालीस दशमलव पांच घंटे। जो यहाँ पे समय अंतराल निकल करके आया वो किसका आया, वो आ गया हमारा चालीस दशमलव पांच घंटे। और यदि हम बात करें कि हर तीन घंटे में बीस सेकंड तेज होती है, तो यानी कि यहाँ पे हम तीन से अगर इसको क्या कर दें, विभाजित कर दें, तो यानी कि ये वैल्यू आ जाएगी हमारी तेरह दशमलव पाँच, यानी कि तेरह दशमलव पाँच बार वो क्या करेगी, बीस बीस सेकंड आगे जाएगी। इट मीन्स टोटल जो हो जाएगी आगे दो सौ सत्तर सेकंड क्या करेगी, आगे जाएगी। और इस दो सौ सत्तर को जब आप मिनट में कन्वर्ट करोगे, इस दो सौ सत्तर को जब आप मिनट में कन्वर्ट करोगे तो चार मिनट तो पूरे पूरे हो जाएंगे, और क्या हो जाएंगे तीस सेकंड, और क्या हो जाएंगे तीस सेकंड या चार दशमलव पाँच मिनट। तो यहाँ पे बात करें तो आपका जो समय था वो दिया था छह बज के तीस मिनट, यानी कि यहाँ पे जो उत्तर हो जाएगा वो हो जाएगा छह बज के चौंतीस दशमलव तीस सेकंड। फिर से देखिए इसको आप कैसे हल कर सकते हैं, काफी आसानी से आप इसको हल कर सकते हैं। सबसे पहले आपको क्या करना था, समय अंतराल निकालना था। तो गुरुवार दो बजे रात से अगर हम बात करें दो ए एम की, तो यहाँ पे आप क्या करेंगे, दोबारा से शुक्रवार पे जब पहुंचेंगे दो ए एम पे तो समय हो जाएगा कितना, चौबीस घंटे। वहां से दोपहर के बारह बजे तक दस और घंटे यानी कि हो गए चौंतीस घंटे, और बारह से साढ़े छह यानी कि हो गए चालीस दशमलव पांच घंटे। ये हो गया आपका समय अंतराल। अब हर तीन घंटे में क्या करती है घड़ी, बीस सेकंड आगे जाती है, तो यानी कि तीन से इसको विभाजित करेंगे तो वैल्यू आ जाएगी तेरह दशमलव पांच, यानी कितने बार वो बीस बीस सेकंड क्या करेगी आगे जाएगी, तो उसको आप बीस से गुणा कर देंगे तो वैल्यू आ जाएगी आपकी दो सौ सत्तर सेकंड घड़ी क्या जाएगी आगे जाएगी। और दो सौ सत्तर सेकंड का मतलब दो सौ चालीस सेकंड का मतलब चार मिनट प्लस बचे आपके पास तीस सेकंड, तो आपका जो उत्तर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। बढ़ते हैं हम लोग यहाँ पे अगले प्रश्न की ओर। अगले प्रश्न में आपसे दिया गया घड़ी की दोनों सुइयों के बीच दस पच्चीस पर कितने डिग्री का कोण बनेगा, यानी कि जब आपसे एंगल की बात कर रहा है तो एक सुई होगी दस पे, दूसरी होगी पांच पे, दोनों के बीच में जो डिवीजन का गैप है वो कितने डिवीजन का गैप है, वो है आपके पांच डिवीजन का गैप। पांच डिवीजन का मतलब अगर हम बात करें तो कितने डिग्री हो गया, डेढ़ सौ डिग्री का एंगल बन गया।
लेकिन हमने कहा कि आपकी जो घंटे वाली सुई है वो मिनट वाली सुई से क्या है, आगे है, आगे है तो यानी कि एंगल क्या होगा, हर एक मिनट के साथ आधा डिग्री का एंगल जुड़ता चला जाएगा और मिनट है 25 तो यानी कि साढ़े बारह डिग्री जुड़ेगा और आपका जो उत्तर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी, यानी कि एक सौ बासठ दशमलव पाँच डिग्री। क्लियर? तो इसको आप ओरली भी बना सकते हैं यदि आपके दिमाग में ये चीज़ है कि कौन सी सुई कहाँ पे है, कितने डिवीजन का गैप है, तो आप इसको ओरली भी हल कर सकते हैं। तो यदि हम बात करें अगले इस प्रश्न की, तो यहाँ पे लिखा हुआ है यदि 4 अप्रैल 1988 को सोमवार था तो 5 अप्रैल उन्नीस सौ नवासी को सप्ताह का कौन सा दिन रहा होगा। तो इसको समझने के लिए हम क्या करेंगे, कैलेंडर के कुछ कॉन्सेप्ट्स मैं आपको क्वेश्चन के साथ ही बताते चलूंगा जिसको आपको नोट डाउन करते चलना है। तो सबसे पहले अगर हम बात करें कैलेंडर की, तो कैलेंडर जैसा कि क्या है कि 400 सालों में क्या होता है, रिपीट होता है, यानी कि दोहराता है। तो जैसे कि यहाँ पे कुछ अगर हम बेसिक कॉन्सेप्ट की बात करें, यानी कि इस क्वेश्चन से रिलेटेड हम कॉन्सेप्ट्स की बात करें, तो मान लेते हैं वर्ष आपका 2021 है और 2021 की जो शुरुआत हुई यानी कि first day of the year जो था वो आपका क्या था, शुक्रवार था, यानी कि फ्राइडे था। तो इसी प्रकार यदि हम बात करेंगे वर्ष 2022 के प्रथम दिन की, तो वर्ष 2022 का जो प्रथम दिन है वो हो जाएगा आपका सैटरडे, यानी कि शनिवार। अब इससे हमें क्या पता चलता है कि किसी भी साधारण वर्ष, जैसे कि आपका वर्ष 2021 क्या है, साधारण वर्ष है, तो किसी भी साधारण वर्ष का जो प्रथम दिन होगा वही उसका क्या होगा, अंतिम दिन भी होगा, यानी कि वही उसका क्या होगा, अंतिम दिन भी होगा। इस प्रकार यानी कि यहाँ पे अगर प्रथम दिन आपको शुक्रवार मिला तो अंतिम दिन यानी कि इकतीस दिसंबर को भी क्या मिलेगा, शुक्रवार मिलेगा, जिससे आपके 2022 की शुरुआत कहाँ से होगी, शनिवार से होगी। इसी प्रकार हम बात करें 2023 की जो शुरुआत होगी वो किससे होगी, वो होगी आपकी रविवार से, और जो 2024 की शुरुआत होगी वो किससे होगी, सोमवार से होगी, यानी कि मंडे से होगी। लेकिन जब हम बात करते हैं 2025 की, लेकिन जब हम बात करेंगे 2025 की, तो 2025 की शुरुआत किससे होगी, वो होगी आपकी बुधवार यानी कि वेंसडे से होगी। ऐसा क्यों होगा, क्योंकि 2024 आपका क्या है, लीप ईयर है, और लीप ईयर में जो दिन आपका 1 जनवरी को होता है उससे एक दिन ज्यादा क्या होगा आपका, थर्टी फर्स्ट ऑफ दिसंबर को होगा, यानी कि एक दिन क्या होगा, अधिक होगा। इट मीन्स कि यहाँ पे 31 दिसंबर को होगा मंगलवार, और 2025 की जो शुरुआत होगी वो किससे होगी, बुधवार से होगी। इसका मतलब ये है कि यहाँ पे एक अतिरिक्त दिन आपको फरवरी देखने को मिलता है, जिसके कारण यहाँ पे इस, इस प्रकार के आपको यानी कि प्लस टू डेज वाले चेंजेस आपको देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं। तो यानी कि इस कॉन्सेप्ट के बेस पे यदि हम इस क्वेश्चन को देखें तो ध्यान दीजिए, हम बात करेंगे 4 अप्रैल चार अप्रैल उन्नीस सौ अट्ठासी की, और फिर हम बात करेंगे चार अप्रैल 1989 की। क्लियर? तो ध्यान दीजिए चार अप्रैल 1988 को यदि क्या था, मंडे था, तो चार अप्रैल 1989 को क्या हो जाएगा, ट्यूसडे हो जाएगा। अब ऐसा क्यों हो जाएगा, तो ध्यान दीजिए ऐसा इसलिए हो जाएगा क्योंकि आप कहेंगे ये तो सर लीप ईयर है, और लीप ईयर में आपने क्या कहा कि एक दिन छोड़ करके, यानी कि दिसंबर में क्या होता है एक दिन ज्यादा होता है, तो यानी कि अगले साल में दो दिन ज्यादा हो जाएगा। लेकिन यहाँ पे आपकी 29 फरवरी बीत चुकी है, तो यहाँ पे आपका जो अगला साल है वो क्या होगा, अगले दिन यानी कि एक ही दिन यहाँ पे आपको ज्यादा देखने को मिलेगा, क्योंकि यहाँ पे 29 फरवरी बीत चुकी है। क्लियर? अगर ये 29 फरवरी ना बीती होती तो यहाँ पे आपको दो दिन का फर्क देखने को मिलता है, इसलिए यहाँ पे जो दिन हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, ट्यूसडे हो जाएगा। अब हम 4 अप्रैल को यानी कि ट्यूसडे है, तो यहाँ से हम बात करेंगे 5 नवंबर तक की। यहाँ से हम बात करेंगे 5 नवंबर तक की। तो ध्यान दीजिए अप्रैल में जो अपने पास बचे हुए दिन है वो है 26। उसके बाद आपका आ जाता है मई, तो मई में हो जाएंगे 31, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर और नवंबर। यानी कि हम बात करें तो इसको हम लिख सकते हैं तीन, इसको हम लिख सकते हैं दो, इसको हम लिख सकते हैं तीन, इसको हम लिख सकते हैं तीन, इसको हम लिख सकते हैं दो, इसको हम लिख सकते हैं तीन, और ये हो जाएगा आपका पांच। यानी कि अब हम बात करेंगे रिमाइंडर की, यानी कि हम बात करेंगे ऑड डेज की। तो देखिए 26 प्लस दो अट्ठाईस, ये सात से डिविजिबल हो जाएगा। उसके बाद आपका बचेगा पांच प्लस दो, ये भी सात से डिविजिबल हो जाएगा, बचा आपके पास बारह। बारह में अगर हम सात को निकाल लें तो बचेगा आपके पास रिमाइंडर पांच। यानी कि अभी है ट्यूसडे, इसमें प्लस पांच दिन जाओगे आप तो आपको दिन मिलेगा रविवार। या तो आप क्या कर सकते थे, पांच दिन आगे जा सकते थे, या तो आप क्या कर सकते थे, दो दिन पीछे आ सकते थे। यानी कि आपको जो यहाँ उत्तर मिलेगा वो क्या मिलेगा, रविवार। तो यदि हम बात करें इस प्रश्न की तो यहाँ पे दिया गया है पांच दिसंबर उन्नीस सौ तिरानवे को निर्मला और राजू ने रविवार को अपनी सालगिरह मनाई। उन्नीस सौ सत्तानवे में उनकी सालगिरह पर कौन सा दिन था? तो यहाँ पे भी हम वही कॉन्सेप्ट यूज करेंगे। यानी कि अगर हम बात करें यहाँ पे उन्नीस सौ तिरानवे की, फिर हम बात करेंगे चौरानवे की, पंचानवे, छियानवे और सत्तानवे। ध्यान दीजिए दिन कौन सा है, पांच दिसंबर। यानी कि यहाँ पे अगर पांच दिसंबर को दिन आपका रविवार है तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, सोमवार यानी कि मंडे। यहाँ पे क्या हो जाएगा, मंगलवार यानी कि ट्यूसडे। यहाँ पे क्या हो जाएगा, बुधवार यानी कि वेंसडे। जबकि हम बात करेंगे यहाँ पे तो यहाँ पे देखिए वेंसडे है और ये आपका क्या है, एक लीप ईयर है, तो यहाँ पे प्लस टू डेज हो जाएंगे यानी कि थर्सडे एंड फ्राइडे। यानी कि यहाँ पे जो आपका उत्तर बनेगा वो बनेगा विकल्प ए, यानी कि ऑप्शन नंबर ए। आंसर क्या हो जाएगा, शुक्रवार। क्लियर? ये कॉन्सेप्ट आपको समझने में बिल्कुल कठिनाई नहीं हुई होगी क्योंकि मैं पहले ही आपको पहले क्वेश्चन में बता चुका हूं। क्लियर? बात करते हैं अगले प्रश्न की। तो पूछा है श्रीमती सुशीला ने मंगलवार तीस सितंबर उन्नीस सौ सत्तानवे को अपनी शादी की सालगिरह मनाई, वह उसी दिन यानी कि मंगलवार को अपनी अगली शादी की सालगिरह कब मनाएगी? तो ये क्वेश्चन भी आपका सेम कॉन्सेप्ट पर बेस्ड है। देखिए 1997, 1997 डे क्या है? ट्यूसडे। दोबारा से अपने को ट्यूसडे लाना है तो क्या हो जाएगा? 98, 99, फिर उसके बाद आपका आ जाएगा 2000, फिर आ जाएगा 2001, फिर आ जाएगा 2002 और इस प्रकार से 2003 और आगे एंड सो ऑन कंटिन्यू करेगा। तो अगर हम बात करें ट्यूसडे की, अगर हम बात करें ट्यूसडे की तो देखिए यहाँ पे क्या हो जाएगा, ट्यूसडे है तो यहाँ पे हो जाएगा आपका वेंसडे, यहाँ पे हो जाएगा आपका थर्सडे, यहाँ पे हो जाएगा आपका फ्राइडे और यहाँ पे हो जाएगा आपका संडे, क्योंकि ये शुरू तो फ्राइडे पे, यानी कि यहाँ पे क्या हो जाएगा आपको दो एक्स्ट्रा दिन देखने को मिलेंगे। यानी कि यहाँ पे एक जनवरी अगर शुरू होती है किसी दिन से तो इकतीस दिसंबर को उसका अगला दिन आपको देखने को मिलता है, इसलिए यहाँ पे दो दिन का गैप होगा। अगेन यहाँ पे हो जाएगा मंडे और ये हो जाएगा आपका ट्यूसडे, यानी कि 2003 में उसी तारीख को क्या करेंगे ये लोग अपनी सालगिरह सेम डे पे मनाएंगे। यानी कि हम बात करें यहाँ पे दिए गए विकल्पों की तो हो जाएगा 30 सितंबर 2003। क्लियर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न के ऊपर। अगला प्रश्न आपको दिया है, सप्ताह के निम्नलिखित दिनों में से कौन सा दिन शताब्दी का अंतिम दिन नहीं हो सकता? तो यानी कि हम लास्ट डे ऑफ सेंचुरी की अगर बात करें तो ये देखिए पांच के मल्टीपल में चलेगा और जो लास्ट वाला होगा वो छह होगा और इसके बाद आपका ईयर क्या कर जाता है, रिपीट कर जाता है, कैलेंडर क्या कर जाता है, रिपीट कर जाता है। तो पांच का मतलब क्या हो जाएगा यहाँ पे फ्राइडे, फिर पांच पांच दस मतलब तीन, ये हो जाएगा आपका वेंसडे, दस पांच पंद्रह मतलब एक, ये हो जाएगा आपका मंडे, और पंद्रह छः इक्कीस का मतलब हो जाएगा संडे। और उसके बाद दोबारा फिर ये शुरू होगा पाँच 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 और छः, यानी कि यहाँ पे फिर से आपका शुरू मंडे से, यानी पाँच जोड़ोगे तो फिर से क्या आ जाएगा, फ्राइडे आ जाएगा, फिर से क्या आ जाएगा, वेंसडे आ जाएगा, फिर से आ जाएगा आपका मंडे और फिर से आ जाएगा आपका संडे। क्लियर। तो हम बात करते हैं यहाँ पे सप्ताह के दिनों में से, यानी कि अगर हम बात करें दिए गए आपके जो ऑप्शन है उनमें से कौन सा ऐसा दिन है, यानी कि इन ऑप्शंस को अगर हम हटा दें, इन हम दिनों को हटा दें तो जो रिमेनिंग आपका होगा वही क्या हो जाएगा, विकल्प होगा, जो कि आपके किसी भी शताब्दी का अंतिम दिन नहीं हो सकता। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं विकल्प ए यानी कि मंगलवार आपको देखने को नहीं मिलेगा शताब्दी के अंतिम दिन के रूप में। क्लियर। तो यहाँ पे अगर हम बात करें अगले क्वेश्चन की, तो अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है, पूछा है अप्रैल 2001 में किन तारीखों में बुधवार था। तो ध्यान दीजिए, मैंने अभी अभी आपको बताया कि जो कैलेंडर है वो क्या करता है, 400 सालों में रिपीट करता है, यानी कि 400वें साल का जो अंतिम दिन रहा होगा वो संडे रहा होगा। इन द सेम वे 800वें साल का भी अंतिम दिन क्या रहा होगा, संडे रहा होगा। इसी प्रकार 1600वें साल का भी अंतिम दिन क्या रहा होगा, संडे रहा होगा। और 2000 की बात करें तो सन 2000 का भी जो अंतिम दिन रहा होगा वो क्या रहा होगा, संडे रहा होगा। यानी कि 2001 की जो शुरुआत हुई होगी वो किससे हुई होगी, मंडे से हुई होगी। और हमें निकालना है कि अप्रैल में किन किन तारीखों को क्या था, आपका बुधवार था। तो देखिए जनवरी की बात करें तो जनवरी का रिमाइंडर हो गया तीन, फरवरी की बात करें तो फरवरी का रिमाइंडर हो जाएगा जीरो, क्योंकि ये आपका क्या है, एक ऑर्डिनरी ईयर है। फिर हम बात करेंगे मार्च की, फिर हम बात करेंगे अप्रैल की, यानी कि अप्रैल की हमें एक तारीख से क्या करना है, स्टार्ट करना है। तो ध्यान दीजिए तीन और तीन छह, यानी कि हम बात करें मार्च का जो अंतिम दिन रहा होगा तो वो छह यानी कि छठवां दिन यानी कि क्या रहा होगा, सैटरडे रहा होगा। यानी कि एक अप्रैल की शुरुआत किससे हुई होगी, तो संडे से हुई होगी। तो दो अप्रैल को क्या हो जाएगा, मंडे हो जाएगा। तीन अप्रैल को हो जाएगा आपका ट्यूसडे, चार अप्रैल को हो जाएगा आपका वेंसडे, यानी कि चार अप्रैल को वेंसडे है तो ग्यारह अप्रैल, अट्ठारह और पच्चीस अप्रैल को क्या होगा, वेंसडे होगा। It means option number C will be the right answer for this particular question. बात करते हैं हम अगले प्रश्न की। अगला प्रश्न आपका पासे पर आधारित प्रश्न है। तो पासे पर आधारित अगर हम प्रश्न की बात करें तो पासे में ध्यान देना आपको कुछ ही कॉन्सेप्ट यहाँ पे है। जैसे कि हम यहाँ पे अगर बात करें दिए गए प्रश्न की तो आपसे पूछा गया है लाल रंग की सतह के विपरीत वाली सतह पे कौन सा रंग होगा। तो सबसे पहले तो आपको देख लेना है कॉमन एलिमेंट, यानी कि पासा कितना है, तो पासे है एक और उसकी दो अलग अलग स्थितियों को यहाँ पे दर्शाया गया है। यदि हम यहाँ पे पासे की बात करें तो इनमें जो आपको कॉमन रंग दिखाई दे रहा है वो दिखाई दे रहा है आपको बैगनी। आपको इस प्रकार से कॉमन एलिमेंट को लिख लेना है। जब भी विपरीत की बात करेंगे तो आपको इस प्रकार से कॉमन एलिमेंट लिख लेना है। अब कॉमन एलिमेंट से या तो आप क्या करेंगे, घड़ी की दिशा में यानी कि दक्षिणावर्त या वामावर्त दिशा, घड़ी की विपरीत दिशा में आप क्या करेंगे, मूव ऑन करेंगे। तो यदि हम यहाँ पे बैगनी से शुरुआत करें तो बैगनी के बाद आपको देखने को मिलता है हरा और फिर आपको मिलता है नीला। और अगर हम पोजीशन टू की बात करें तो बैगनी के बाद आपको देखने को मिलता है गुलाबी और उसके बाद आपको देखने को मिलता है नारंगी। क्लियर? इट मीन्स यहाँ पे अगर हम बात करें तो नीला का जो अपोजिट हो जाएगा, यानी कि नीले के, नीले सतह की जो विपरीत सतह हो जाएगी वो क्या हो जाएगी, नारंगी हो जाएगी। हरे रंग की सतह के विपरीत जो हो जाएगी वो हो जाएगी गुलाबी। यानी कि अब हम बात करें लाल रंग की सतह के विपरीत कौन सी सतह होगी, तो देखिए हरी तो नहीं हो सकती क्योंकि हरा ऑलरेडी आपका किसका विपरीत है, तो हरा आपका गुलाबी का विपरीत है। नीला नहीं हो सकता क्योंकि नीला आपका नारंगी का विपरीत है और नारंगी नहीं हो सकता क्योंकि नारंगी आपका नीले का विपरीत है। बचता आपके पास एक ही विकल्प है बैगनी, क्योंकि बैगनी के अपोजिट में क्या हो जाएगा, फिर लाल रंग हो जाएगा, यानी कि option number C will be the right answer for this particular question. Clear? तो आपको जो कॉमन सरफेस होगा वहां से या तो क्लॉकवाइज मूव ऑन करना है या तो एंटी क्लॉकवाइज मूव ऑन करना है, यानी कि घड़ी की दिशा में दक्षिणावर्त या वामावर्त घड़ी की दिशा के विपरीत। दूसरी चीज ये आपको याद रखनी है कि two adjacent surface can never be opposite to each other, यानी कि किसी भी सतह के जो संलग्न सतह है वो कभी भी एक दूसरे के विपरीत नहीं हो सकती, या दो विपरीत सतहें कभी भी एक दूसरे से संलग्न नहीं हो सकती। इसको हम समझेंगे अगले प्रश्न में। यानी कि यहाँ पे यदि हम बात करें तो आपसे पूछा गया है पांच के विपरीत कौन सा अंक है, तो दोनों में आपको पांच क्या दिखाई दे रहा है, कॉमन दिखाई दे रहा है। पांच से यदि हम क्लॉकवाइज डायरेक्शन में चले तो हमें मिलता है दो और एक, और यहाँ चलते हैं तो हमें मिलता है छह और चार।
अब देखिए यहाँ पे पूछा है आपसे कि पांच के विपरीत में कौन सा होगा, तो पांच के विपरीत मैंने कहा two adjacent surface can never be opposite to each other, यानी कि दो संलग्न सतहें कभी भी एक दूसरे के विपरीत नहीं हो सकती। तो एक नहीं हो सकता, दो नहीं हो सकता, चार नहीं हो सकता, छह नहीं हो सकता, तो यानी कि छह कैंसिल, दो कैंसिल, एक कैंसिल, बचा के आपके पास तीन, यानी कि पांच का अपोजिट क्या हो जाएगा, तीन हो जाएगा, जो कि आपको नया एलिमेंट देखने को मिल रहा था। Clear? It means option number C will be the right answer for this particular question. यदि हम नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो यहाँ पे दिया गया है एक घन की सभी सतहों, यानी कि ये क्वेश्चन आपका घन पर आधारित प्रश्न है, यानी कि हम बात करेंगे जब घनों की, तो देखिए सबसे पहले यहाँ पे हम इसके कुछ कॉन्सेप्ट्स को समझेंगे। घन पर आधारित जो आपके कॉन्सेप्ट है उसको पहले हम क्या करते हैं, डिस्कस कर लेते हैं। चलिए, तो सबसे पहले जो चीज अपने को समझनी है, देखिए जैसे कि ये घन है ना, अब होता क्या है यहाँ पे आपके जो सतह होती है, जो सरफेस होते हैं वो कितने होते हैं, सरफेस होते हैं आपके छह। सरफेस कितने होते हैं, छह। ये इस प्रकार से आपको पीछे भी होता है जो कि यहाँ पे आपको दिखाई नहीं दे रहा है। तो इन छह सरफेसों की हम बात कर लेते हैं। देखिए इस पे मैं बना के आपको दिखा रहा हूँ, यानी कि हम सतह की बात करेंगे तो यहाँ पे सतह कितनी होती है, छह सतह होती है, top bottom left right front back, यानी कि ऊपरी सतह, निचली सतह, दाहिनी सतह, बाईं सतह और आगे वाली सतह और पीछे वाली सतह, यानी कि छह सरफेस हो जाते हैं। कॉर्नर्स की बात करते हैं तो आठ कोने होते हैं, यानी कि ये आपके आठ कोने हो गए। और यदि हम बात करें यहाँ किनारों की तो बारह आपके क्या होते हैं, किनारे होते हैं। ये चार आपको ऊपर मिल गए, चार आपको यहाँ पे मिल गए और चार आपको यहाँ पे मिल गए, यानी कि बारह क्या होते हैं आपके किनारे होते हैं। एक दो तीन चार, उसके बाद पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह, यानी कि बारह क्या होते हैं, किनारे होते हैं। तो इन बातों को आपको फटाफट से नोट डाउन करके लिख लेना है। अब हम बात करेंगे इन पर आधारित प्रश्नों की, जो इन पर आधारित प्रश्न है फटाफट से उसको भी हम लोग यहाँ पे देख लेते हैं। यदि हम बात करें इन पर आधारित प्रश्नों की तो देखिए सबसे पहले जो आपको प्रश्न देखने को मिलेंगे वो मिलेंगे आपको total number of smaller cubes की, यानी कि एक बड़े घन से बनने वाले छोटे घनों की संख्या की। क्लियर? तो यदि हम बात करें यहाँ पे बड़े घन से, यानी कि मान लेते हैं ये तीन सेंटीमीटर का तीन बाई तीन बाई तीन सेंटीमीटर का एक बड़ा घन था, जिसको हमने one by one by one के सत्ताईस छोटे घनों में क्या कर दिया, विभाजित कर दिया। क्लियर? तो जब आप इसको सत्ताईस छोटे घनों में विभाजित करते हैं तो इस पे जो आपके प्रश्न बनते हैं वो किस प्रकार से बनते हैं उसकी भी हम यहाँ पे चर्चा करने वाले हैं। तो यदि हम बात करें यहाँ पे सबसे पहले प्रश्न की, तो जो सबसे पहला प्रश्न आपका बनता है वो बनता है कि इसको हमें सत्ताईस घनों में विभाजित करने के लिए कम से कम कितनी बार काटना पड़ेगा, यानी कि इसको हमें सत्ताईस घनों में विभाजित करने के लिए कम से कम कितनी बार क्या करना पड़ेगा, काटना पड़ेगा। यानी कि क्वेश्चन जो आपका पहला बनेगा वो बनेगा टोटल नंबर ऑफ कट्स के ऊपर।
टोटल नंबर ऑफ कट्स के ऊपर। तो इसको आप लोग लिख लेंगे टोटल नंबर ऑफ कट्स। दूसरा, यदि हमने इस घन की सभी सतहों को क्या कर दिया, यानी कि बड़े घन की सभी सतहों को पहले हमने क्या किया, रंग दिया, और रंगने के बाद जब हमने इसको विभाजित किया तो उसके बाद इसमें कितने ऐसे घन होंगे, आप लोग इसको नोट डाउन करके रखेंगे, जिसके क्या होंगे, तीन सतह रंगीन होगी, फिर जिसकी दो सतह रंगीन होगी, फिर जिसकी एक सतह रंगीन होगी, और फिर रंगहीन सतह, फिर रंगहीन सतह की हम लोग बात करेंगे। क्लियर? तो एक हमने बात की नंबर ऑफ कट्स के ऊपर, यानी कि टोटल कितने आपके यहाँ पे कट लगेंगे उसके ऊपर, फिर तीन सतह रंगीन, दो सतह रंगीन, एक सतह और रंगहीन सतह के ऊपर हम लोग बात करेंगे। तो सबसे पहले हम लोग समझते हैं नंबर ऑफ कट्स, यानी कि जब आप किसी घन को क्या करते हैं, छोटे घनों में विभाजित करते हैं, तो वहां पे जो टोटल नंबर ऑफ कट्स लगते हैं वो कितने लगते हैं, कैसे लगते हैं, उसको समझिए। तो मैंने आपको नोट करा दिया है, छह सरफेस होते हैं, बारह कॉर्नर होते हैं और सॉरी आठ कॉर्नर्स होते हैं और बारह क्या होते हैं, एजेस होते हैं, यानी किनारे होते हैं। क्लियर? अब हम बात करें यदि यहाँ पे नंबर ऑफ कट्स की, तो देखिए जब आपने इस बड़े घन को छोटे घन में विभाजित करना था तो यहाँ से आप पहले एक कट लगाएंगे, यानी कि इसको तीन भागों में बांटना है तो हमें कितने कट लगाने पड़ेंगे, दो कट लगाने पड़ेंगे। तो ये हमने लगा लिए दो कट। उसी प्रकार इधर से भी हमें इसको तीन भागों में विभाजित करना है तो ये हमने लगाया एक कट, ये हमने लगाया दूसरा कट। उसी प्रकार हमें इसको इधर से भी तीन भागों में विभाजित करना है तो हम इसको लगाएंगे दो कट, और ये हो गया तीन भागों में विभाजित। यानी कि आपने यहाँ पे देखा कि हमने इसको टोटल 27 भागों में विभाजित करने के लिए कितनी बार कट लगाए, तो हमने यहाँ पे छह बार कट लगाए। और ये छह कैसे निकल के आएगा, तो इसको हमें याद रख लेना है कैसे, n की वैल्यू कितनी है यहाँ पे तीन, तो क्या करेंगे हम n माइनस वन, क्या करेंगे n माइनस वन, और n माइनस वन की अगर हम बात करें तो n माइनस वन की वैल्यू कितनी मिल गई, तो n माइनस वन की वैल्यू मिल गई आपको दो, और मल्टीप्लाई किससे कर देना है, थ्री से कर देना है, which will be equals to six, यानी कि आपको यहाँ पे टोटल नंबर ऑफ कट्स की बात करेगा तो n माइनस वन इंटू थ्री कर दोगे तो कितना आ जाएगा, छह आ जाएगा। क्लियर? अब हम बात करते हैं यहाँ पे अगले प्रश्न की। अगला प्रश्न यानी कि यदि हमने ठोस घन को क्या किया था, किसी एक रंग से रंग दिया था, तो हम बात करेंगे इसमें तीन सतह रंगीन वाले घनों की, यानी कि हम बात किसकी करेंगे, हम तीन सतह रंगीन वाले घनों की बात करेंगे। तो तीन सतह रंगीन वाले, ध्यान दीजिए, आपके कॉर्नर क्यूब्स होते हैं जिनकी तीन सतह क्या होंगी, रंगीन होंगी। कॉर्नर क्यूब्स होंगे जिनके तीन सतह क्या होंगी, रंगीन होंगी। तो ऐसे जो आपको घन मिलते हैं देखने को, वो कॉर्नर्स पे मिलते हैं।
क्लियर? तो ऐसे घन कितने होंगे? तो ऐसे घन होंगे आपके टोटल आठ। जैसे मैंने बताया था कि कॉर्नर्स कितने हैं अपने पास टोटल, तो कॉर्नर्स अपने पास कितने हैं? आठ हैं। तो ऐसे घन कितने होंगे आपके? आठ हो जाएँगे। यानी कि हमेशा आपके जब बात करेगा तीन सरफेस कलर्ड वाले क्यूब्स की, यानी कि तीन सतह रंगीन वाले घनों की, तो ऐसे घन जो हो जाएँगे वो कितने हो जाएँगे? तो ऐसे घन हो जाएँगे आपके आठ। यानी कि थ्री सरफेस कलर क्यूब की बात करेगा तो हमेशा कितने हो जाएँगे? आठ। भले यहाँ पे आपको सत्ताईस घन देखने को मिले, भले यहाँ आपको चौसठ घन देखने को मिले, एक सौ पच्चीस मिले, दो सौ सोलह मिले, तीन सौ तिरालीस मिले, जो भी मिले, हमेशा आपके जो कलर थ्री सरफेस कलर वाले क्यूब्स होंगे वो कितने होंगे? आठ होंगे। क्लियर? अब हम लोग यहाँ पे बात कर लेते हैं दो सरफेस रंगीन वाले घनों की, यानी कि यहाँ पे आप देख पा रहे हैं जो किनारे पे आपको क्यूब मिल रहा है, इस किनारे पे एक आपको ऐसा क्यूब मिल रहा है जिसकी दो सतह रंगीन है, इस किनारे पे भी आपको ऐसा क्यूब मिल रहा है जिसकी दो सतह रंगीन है, यानी कि हर एक किनारे पे आपको एक ऐसा क्यूब मिल रहा है जिसकी दो सतह रंगीन है। तो यानी कि किनारे अपने पास बारह है, तो यानी कि बारह ऐसे क्यूब होंगे जिनकी दो सतह रंगीन होगी। तो यानी कि हम बात करेंगे दो सतह रंगीन वाले घनों की, तो इसको आप कैसे निकालेंगे? तो इसको आप निकालेंगे n minus two into twelve. N minus two into twelve आप कर देंगे तो आपकी जो वैल्यू है वो क्या आ जाएगी? दो सतह रंगीन वाले घनों की संख्या आ जाएगी। अब हम बात करते हैं एक सतह रंगीन वाले घनों की संख्या की। ध्यान दीजिए, एक सतह रंगीन घनों वाली संख्या की, तो आपको एक सरफेस पे एक ऐसा घन दिखाई दे रहा है जिसकी एक सतह रंगीन है, एक सरफेस पे एक ऐसा घन दिखाई दे रहा है जिसकी एक सतह रंगीन है। यानी कि हम बात करें अपने पास छह सरफेस है, तो छह सरफेस पे ऐसे कितने घन मिलेंगे? तो छह घन मिलेंगे। और इसको निकालने के लिए आपके पास जो फॉर्मूला है वो क्या है फॉर्मूला? यहाँ पे आप करते हैं n माइनस टू का, n माइनस टू का स्क्वायर इंटू सिक्स, यानी कि n माइनस टू की वैल्यू होगी वन का स्क्वायर वन इंटू सिक्स करोगे तो यहाँ पे आपको जो वैल्यू मिलेगी वो कितनी मिल जाएगी? छह मिल जाएगी। अब हम बात करते हैं रंगहीन सतहों की। अब हम बात करेंगे रंगहीन सतहों की, तो ध्यान दीजिए रंगहीन सतह निकालने के लिए अपने पास दो तरीके हैं। एक तो ये कि टोटल नंबर ऑफ जो क्यूब्स थे वो कितने थे? सत्ताईस थे, जिनमें से आठ हो गए आपके कॉर्नर क्यूब्स यानी कि थ्री सरफेस कलर वाले, बारह हो गए आपके दो सरफेस कलर वाले, छह हो गए आपके एक सरफेस कलर वाले। तो टोटल सत्ताईस था, जिसमें से अगर आप यहाँ पे बारह आठ बीस से छब्बीस घटा दोगे तो बचेगा एक, यानी कि एक ऐसा क्यूब होगा जिसकी कोई भी सतह रंगीन नहीं होगी। तो यानी कि हम बात करें यहाँ पे जो इसको निकालने के लिए फॉर्मूला होता है वो क्या होता है? एन माइनस टू का होल क्यूब। तो यहाँ पे मैंने आपको सारे फॉर्मूले भी बता दिए, कॉन्सेप्ट भी बता दिए। अब इन सभी को हम अप्लाई करेंगे इस वाले स्ट्रक्चर के ऊपर।
चलिए फटाफट से इसको हम लोग क्या करते हैं, अप्लाई करते हैं। सबसे पहले यदि हम इसको क्या करें, चौसठ बराबर घनों में विभाजित करना हो तो टोटल नंबर ऑफ कट्स, तो देखिए ये हो गया आपका एक, हमें चार भागों में बांटना है इसको, तो कट कितने लगाने पड़ेंगे, तीन, ये हो गया दो और ये हो गया आपका तीन। इसी प्रकार ये हो गया आपका एक, ये हो गया आपका दो और ये हो गया आपका तीन। क्लियर। और इसी प्रकार ये हो गया आपका एक, ये हो गया आपका दो और ये हो गया आपका तीन। यानी कि हम बात करें टोटल नंबर ऑफ कट्स की, तो यहाँ पे एक बार देख रहे हैं कि हमको क्या तीन कट लगाने पड़ रहे हैं, यानी कि इस प्रकार से हमको तीन बार कट लगाने पड़ेंगे, तो कितने हो गए नौ, जिसको हम फॉर्मूले से भी निकाल सकते थे, जो कि आपका क्या था n minus one into three, यानी कि एन की वैल्यू चार है तो माइनस वन करोगे तो कितना आ जाएगा, तीन आ जाएगा, इंटू थ्री कर दोगे तो नौ आ जाएगा। अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे कॉर्नर क्यूब्स की, तो कॉर्नर क्यूब्स मैंने कहा हमेशा कितने होंगे, आठ होंगे। हम बात कर लेते हैं टू सरफेस कलर्ड वाले क्यूब की, तो देखिए एक लाइन पे आपको कितने मिल रहे हैं, मिल रहे हैं दो, यानी कि लाइनें कितनी है बारह। तो अगर हम ये दो की वैल्यू बात करें तो ये कैसे आया, n minus two into twelve, तो एन की वैल्यू चार थी, माइनस दो करोगे तो दो, यानी कि इंटू ट्वेल्व कर दोगे तो बारह दूनी कितना आ जाएगा, चौबीस आ जाएगा, यानी कि चौबीस ऐसे यहाँ पे आपको क्यूब मिलेंगे जिनके दो सरफेस क्या होंगे, कलर होंगे। इसी प्रकार हम बात करेंगे यहाँ पे एक सतह रंगीन वाले घनों की, एक सतह रंगीन वाले हम घनों की बात करेंगे तो एक सतह पे आपको मिल रहे हैं चार, इस प्रकार से सतहें कितनी है छह, तो आपको टोटल नंबर ऑफ क्यूब्स मिल जाएंगे एक सतह रंगीन वाले कितने, चौबीस, जिसको आप फार्मूले से भी निकाल सकते थे। कैसे निकाल सकते थे, तो एन माइनस टू का स्क्वायर इंटू सिक्स, यानी कि दो का स्क्वायर करोगे चार इंटू छह कर दोगे तो कितना हो जाएगा चौबीस, यानी कि आप इसको फॉर्मूले से भी निकाल सकते थे। अब हम बात कर लेते हैं कलरलेस क्यूब्स की, तो कलरलेस क्यूब में देखिए इसको अगर मैं क्या करूं, इसको मैं काटना शुरू करूं इस प्रकार से कि यहाँ पे इसकी एक परत हम क्या करें, निकाल लें। इसकी एक परत यदि हम निकाल लें, इन चारों को हम बाहर निकाल लें, तो देखिए इसी प्रकार यहाँ पे भी आपको चार परत मिलेगी, इसी प्रकार इस हिस्से में भी आपको चार मिलेगी और इसी प्रकार इस हिस्से में भी आपको चार क्या मिलेंगे, क्यूब मिलेंगे। क्लियर। तो जब इस वाले हिस्से को हम निकाल लेंगे तो इसके बाद जो इस वाले हिस्से में हमको क्यूब मिलेगा और जो इस वाले हिस्से में हमको क्यूब मिलेगा वो क्या होगा, कलरलेस क्यूब होगा। यानी कि हम बात करें यहाँ पे total number of colourless cubes की, तो वो हो जाएंगे एट, और इसको आप कैसे निकाल सकते थे, एन माइनस टू का होल क्यूब, यानी कि दो का क्यूब करोगे तो कितना आ जाएगा, आठ आ जाएगा, जो कि आपका क्या हो जाएगा यहाँ पे कलरलेस क्यूब हो जाएगा, यानी कि रंगहीन सतह हो जाएगी। तो ये कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट थे आपके किस पे, घन पर आधारित कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट थे। अब यहाँ पे हम बात कर लेते हैं, एक घन की सभी सतहों को लाल रंग से रंगा जाता है, इसे समान आकार के चौसठ छोटे घनों में काटा जाता है। रंगहीन घनों की संख्या बताइए, तो रंगहीन घनों की संख्या यहाँ पे क्या हो जाएगी, आठ हो जाएगी, जैसा कि आपको अभी मैंने यहाँ पे बना के दिखाया।
अगले प्रश्न की हम बात करें तो यहाँ पे एक आठ इंटू आठ इंटू आठ सेमी के घन की विपरीत सतहों को लाल, हरे और पीले रंग से रंगा जाता है। उसके बाद घनों को दो सेमी वाले छोटे घनों में विभाजित किया जाता है। तीन सतह रंगी तीन सतह रंगीन वाले घनों की संख्या बताइए, इसको आप ओरली बता सकते थे। आठ मैंने बताया कि जब तीन सतह रंगीन वाले घनों की बात करेगा तो वो आपके कॉर्नर क्यूब्स हो जाएंगे, तो उसकी संख्या सदैव कितनी होगी, आठ होगी। अगले प्रश्न की हम बात करते हैं तो नौ इंटू नौ इंटू नौ सेमी आकार के एक बड़े घन की सभी सतहों को हरे रंग से रंगा जाता है। अब इसे तीन सेमी वाले छोटे घनों में विभाजित किया जाता है। छोटे घनों की कुल संख्या कितनी है, तो यहाँ पे एन की वैल्यू कितनी हो गई, तीन हो गई। और जो आपके टोटल नंबर ऑफ क्यूब्स होते हैं वो क्या होता है, एन क्यूब। जो टोटल नंबर ऑफ क्यूब्स होगा वो क्या हो जाएगा, एन क्यूब हो जाएगा। यानी कि आप तीन का क्यूब करेंगे तो तीन गुणे तीन गुणे तीन, यानी कि कितना हो जाएगा, सत्ताईस हो जाएगा। ऑप्शन नंबर बी क्या होगा, इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न आपका आधारित है मिसिंग नंबर पर। चलिए समझते हैं। यदि हम मिसिंग नंबर की बात करें या लुप्त पदों की हम बात करें तो ये कई बार आपके क्या होते हैं, बहुत कॉम्प्लिकेटेड हो जाते हैं। और ऐसे प्रश्न में यदि आप कसम खा के बैठ गए कि आज या तो हम रहेंगे या तो क्वेश्चन रहेगा, तो ध्यान दीजिए क्वेश्चन रहेगा और आप क्या हो जाएंगे, रेस से बाहर हो जाएंगे। तो कहीं ना कहीं ऐसे क्वेश्चंस को आसानी से हल करने के सीधा सीधा एक ही उपाय आपके पास बचता है कि आप जितने ज़्यादा नंबर ऑफ क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करते हैं उतने ज़्यादा तरीके के आपको लॉजिक्स मिलते हैं, उतने ज़्यादा आप आसानी से प्रश्न को हल कर पाते हैं। तो इसके लिए सबसे पहली चीज़ तो आपको नंबर ऑफ क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करना अनिवार्य है, यदि आप चाहते हैं कि इस पर हमारी अच्छी खासी क्या हो, कमांड हो। तो हम बात करें यदि इस प्रकार के प्रश्न जब आपको दिए हुए होते हैं तो यहाँ पे क्या होता है, कई बार इस वाले अर्धांश का जो सम होता है, जो योग होता है, वो इस वाले अर्धांश के बराबर होता है, या फिर कई बार इस वाले अर्धांश का जो आपका योग होता है वो नीचे वाले अर्धांश के बराबर होता है, या कई बार इस वाले अर्धांश का जो योग होता है वो आपके इस वाले अर्धांश के योग के बराबर होता है। तो कई बार ये लॉजिक आपको देखने को मिलता है। इसके अलावा अगर हम बात करें यहाँ पे लॉजिक्स की, तो कई बार आपको इस नंबर से नेक्स्ट नंबर के लिए, फिर इस नंबर से नेक्स्ट नंबर के लिए और फिर इस नंबर से नेक्स्ट नंबर के लिए आपको लॉजिक देखने को मिलता है। तो इस प्रकार से भी यहाँ पे आपको लॉजिक देखने को मिल जाएंगे। तो हम बात करेंगे इस पर्टिकुलर क्वेश्चन की, यानी कि हम इस प्रश्न की बात करेंगे तो यहाँ पे क्या लॉजिक लग रहा है, कैसे लग रहा है, उसकी हम चर्चा करेंगे। तो यहाँ पे ध्यान दीजिए, यदि हम अर्धांशों की बात करें तो 12, 20, 8 और 6 को हम जोड़ेंगे तो 12, 20, 32, 8, 40 और 6 46 हो गया। जबकि यहाँ 5, 3, 8, 2, 10 और यहाँ पे कोई ऐसा विकल्प नहीं बचता जिसको आप जोड़े तो ये 46 हो जाए। इसी प्रकार यदि हम इसके ऊपरी अर्धांश की बात करें तो इसके ऊपरी अर्धांश में ऑलरेडी यहाँ क्वेश्चन मार्क है और ऊपरी अर्धांश ऑलरेडी क्या है, बड़े नंबर्स है, तो यानी कि निचला अर्धांश उसके बराबर कभी भी नहीं होगा। क्लियर? यानी कि अगर हम अगला यहाँ पे लॉजिक लगाएं नंबर से अगले नंबर का लॉजिक, जैसे कि अगर हम बात करें तीन और दो पाँच, यहाँ पे एक मिल रहा है आपको लॉजिक तीन और दो पाँच, यानी कि अल्टरनेट नंबर्स को आप जोड़ें तो बीच वाला आपको नंबर मिल जा रहा है। तो यहाँ पे बार बीस और छः क्या मिलना चाहिए था, छब्बीस मिलना चाहिए था, जो कि आपको नहीं मिल रहा है, यानी कि ये लॉजिक भी यहाँ पे लगता हुआ नहीं दिखाई दे रहा है। अब हम बात करेंगे सामने सामने पे लगने वाले लॉजिक की, जैसे तीन से बारह बन रहा है, दो से आठ बन रहा है, छः से क्या बनेगा, पाँच से बीस बन रहा है। तो यानी कि हम बात करें तीन से बारह बन रहा है तो इंटू फोर, दो से आठ बन रहा है इंटू फोर, छः से इंटू फोर करोगे तो चौबीस बनेगा, पाँच से इंटू फोर किया तो बीस बन गया, यानी कि आपका जो विकल्प हो जाएगा वो हो जाएगा option number A for this particular question. बात कर लेते हैं हम अगले प्रश्न की। तो अगला प्रश्न आपका अल्फाबेट पर आधारित है, यानी कि यहाँ पे हम बात करें तो इसकी वैल्यू चार, इसकी वैल्यू छः, इसकी वैल्यू आठ, इसकी वैल्यू तेरह, इसकी वैल्यू सोलह और इसकी वैल्यू उन्नीस, इसकी वैल्यू बाईस, इसकी वैल्यू छब्बीस और इसकी वैल्यू तीस, यानी कि क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा। तो आप इसको इस प्रकार से आसानी से हल कर सकते थे। अगर इसको ऐसे देखें तो ये हो रहा था चार और यहाँ पे जुड़ रहा था कितना नौ, और यहाँ तेरह में जुड़ रहा था कितना नौ, यानी कि तेरह नौ बाईस, यहाँ पे छः दस सोलह दस छब्बीस, यहाँ पे ग्यारह आठ उन्नीस और ग्यारह तीस, यानी कि वैसे भी आप करोगे तो डी आएगा, यानी कि आप इसको दोनों प्रकार से क्या कर सकते थे, हल कर सकते थे। बात करेंगे हम लोग अगले प्रश्न की। अगला प्रश्न आपका नंबर सीरीज पर आधारित है, यानी कि संख्या श्रृंखला पर आधारित है। तो संख्या श्रृंखला में देखिए जब कभी भी नंबर्स में आपको क्या मिलेगा, सडन इंक्रीमेंट देखने को मिलेगा, यानी कि नंबर बहुत तेजी से क्या हो जाएंगे, बड़े नंबर्स में क्या हो जाएंगे, बदल रहे होंगे। तो वहां पे आपका जो लॉजिक लगता है बेसिकली वो मल्टीप्लाई का लॉजिक लगता है या फिर वहां पे स्क्वायर का लॉजिक लगता है। लेकिन हम बात करें कि बेसिकली यहाँ पे जो आपके नंबर्स होते हैं यदि वो बहुत तेजी के साथ नंबर बड़े नंबर्स में नहीं कन्वर्ट हो रहे हैं तो वहां पे आपको क्या करना होता है, सिंपली आपको डिफरेंस निकाल लेना होता है और आप आसानी से क्या कर पाएंगे, क्वेश्चंस को हल कर पाएंगे। जैसे हम बात करें यहाँ पे, तो यहाँ पे आपको जो डिफरेंस मिलेगा वो कितने का मिलेगा, सत्रह का मिलेगा। अगले नंबर में हम बात करें यदि डिफरेंस कितने का मिलेगा तो यहाँ पे आपको डिफरेंस मिलेगा फोर्टी थ्री का। अगले नंबर में यदि हम बात करें तो यहाँ पे आपको डिफरेंस मिलेगा एट्टी वन का। अगले नंबर में यदि हम बात करें तो यहाँ पे डिफरेंस मिलेगा आपको वन थर्टी वन का। यहाँ से अभी अपने को कोई भी लॉजिक लगता हुआ नहीं दिखाई दे रहा है, तो हम क्या करेंगे, डिफरेंस का भी डिफरेंस निकाल लेंगे। हम क्या करेंगे, डिफरेंस का भी डिफरेंस निकाल लेंगे। तो सत्रह और तिरालीस के हम यदि डिफरेंस की बात करें तो यहाँ पे आपका जो डिफरेंस बनता है वो बनता है ट्वेंटी सिक्स का। यहाँ पे जो डिफरेंस बनता है वो बनता है आपका थर्टी एट का। यहाँ पे जो डिफरेंस बनता है वो बनता है आपके फिफ्टी का। यानी कि यहाँ पे आप लॉजिक पिक कर सकते हैं आसानी से कि इन दोनों में बारह का डिफरेंस है, इन दोनों में बारह का डिफरेंस है, तो नेक्स्ट में भी क्या होगा, बारह का डिफरेंस यानी कि सिक्सटी टू। यानी कि आपने पचास इक्यासी में जोड़ा तो एक सौ इकतीस है, यानी कि बासठ एक सौ इकतीस में जोड़ेंगे तो कितना आ जाएगा, ये हो जाएगा आपका थ्री, ये हो जाएगा वन नाइन्टी थ्री। अब वन नाइन्टी थ्री को आप किस में ऐड कर देंगे, टू सेवेंटी फाइव में ऐड कर देंगे तो आपको नेक्स्ट टर्म मिल जाएगा, यानी कि पाँच और तीन हो जाएगा आठ, नौ और सात हो जाएगा सोलह, दो एक तीन प्लस एक हो जाएगा चार, यानी कि four sixty eight. Option number B will be the right answer. तो ध्यान दीजिए, एक बार डिफरेंस निकाल के छोड़ना नहीं है, लॉजिक नहीं मिलता है तो आप डबल डिफरेंस लेकर के भी मूव ऑन करेंगे क्वेश्चन के ऊपर। चलिए बात करें यदि हम अगले प्रश्न की, तो अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे आ चुका है जो कि आपका मिसिंग नंबर पर आधारित है। यहाँ पे अगर हम लॉजिक की बात करें, जैसे यहाँ देखने को मिल रहा है पांच प्लस तीन करोगे तो आठ आ जाएगा, लेकिन दस प्लस सात करोगे तो सत्रह आपको देखने को नहीं मिल रहा है। यानी कि अभी आपको क्या करना है, कुछ और लॉजिक यहाँ पे ढूंढना है। अब यदि हम बात करें यहाँ पे और किसी प्रकार से, जैसे यहाँ पे देखें तो आठ प्लस तीन करेंगे तो क्या मिल जाएगा ग्यारह, और फिर यहाँ पे प्लस छः करेंगे तो क्या मिल जाएगा सत्रह। उसी प्रकार तीन में हमने क्या किया, प्लस चार किया तो मिल गया सात, और प्लस हमने क्या किया आठ किया तो मिल गया पंद्रह। यानी कि पाँच में हमने क्या किया, प्लस पाँच किया तो मिल गया दस। अब यहाँ पे क्या करेंगे, तब यहाँ पे सिंपली पता है कि हम क्या करेंगे, दस ऐड करेंगे तो मिल जाएगा हमें बीस, यानी कि विकल्प बी क्या हो जाएगा, सही उत्तर हो जाएगा दिए गए प्रश्न के लिए। बात करते हैं अगले प्रश्न की। अगला प्रश्न आपको दिया गया है नंबर सीरीज पर, यानी कि संख्या श्रृंखला पर आधारित प्रश्न है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे डिफरेंस लेंगे, सोलह और तेईस का डिफरेंस कितना हो गया सात। यहाँ पे डिफरेंस हो जाएगा एक्स, यहाँ पे डिफरेंस हो जाएगा वाई, यहाँ पे डिफरेंस हो गया दस, यहाँ पे डिफरेंस हो गया ग्यारह। यानी कि देखिए यहाँ सात था, यहाँ दस है, यहाँ ग्यारह है, आप आसानी से निकाल सकते हैं। यानी कि इसको अगर हम नौ मान लें, इसको हम आठ मान लें, तो सात के बाद आठ, आठ के बाद नौ, नौ के बाद दस, दस के बाद ग्यारह। तो चाहे आप चालीस में से नौ घटा दीजिए या तेईस में आठ जोड़ दीजिए, दोनों ही कंडीशन में आपको जो आंसर मिलेगा वो मिलेगा विकल्प बी, यानी कि thirty one will be the right answer. Clear. बात कर लेते हैं हम लोग अगले प्रश्न की। अगले प्रश्न की बात करें तो देखिए कई बार आपको क्या होता है कि नंबर सीरीज में मल्टीपल सीरीज एक साथ चलती हुई दिखाई देती हैं, तो आपको यहाँ पे अलग-अलग सीरीज को भी कंसीडर करके देखना होता है। हालांकि यहाँ पे मैं इसको आपको दोनों तरीके से सॉल्व करके दिखाने वाला हूँ क्वेश्चन को। जैसे अगर हम बात करें इस क्वेश्चन की तो दस सात छः आठ पाँच चार, जैसे हम डिफरेंस लेकर के बना रहे थे क्वेश्चन, हम उसी प्रकार से यहाँ पे बनाएंगे। दस और सात के डिफरेंस की बात करें तो माइनस तीन हो रहा है, सात और छः की बात करें तो माइनस एक हो रहा है, छः और आठ की बात करें तो प्लस टू हो रहा है। आठ से पाँच की बात करें तो माइनस तीन हो रहा है, पाँच से चार की बात करें तो माइनस एक हो रहा है। तो अगला टर्म क्या होगा आप खुद बता सकते हैं, माइनस तीन माइनस एक प्लस दो, माइनस तीन माइनस एक प्लस दो, और इसके बाद क्या होगा माइनस तीन, यानी कि चार में दो ऐड करोगे तो छह मिलेगा और माइनस तीन करोगे तो तीन मिलेगा, यानी कि छह और तीन आपका विकल्प सी में दिखाई दे रहा है, यानी कि ऑप्शन नंबर सी में आपको दिखाई दे रहा है। इसी प्रश्न को इसी प्रश्न को आप दूसरे अप्रोच से भी हल कर सकते थे, यानी कि मैंने कहा कई बार आपको मल्टीपल सीरीज एक साथ चलती हुई दिखाई देंगी, यानी कि मल्टीपल सीरीज एक साथ चलती हुई दिखाई देंगी। जैसे यहाँ पे आपकी तीन सीरीज एक साथ चलती हुई आपको दिखाई दे रही है, दस से हो गया आठ, अगला टर्म यहाँ मिलेगा। सात से हो गया पाँच, अगला टर्म आपको यहाँ मिलेगा। छह से हो गया चार, अगला टर्म आपको यहाँ मिलेगा। यानी कि दस में दो घटाए तो आठ आया, दो घटाओगे तो छह आएगा। उसी प्रकार सात में दो घटाए तो पाँच, दो घटाओगे तो तीन आएगा। छह में दो घटाए तो चार और चार में दो घटाओगे तो दो आएगा। यानी कि इस प्रकार से भी आप इसको क्या कर सकते थे, हल कर सकते हैं। हालांकि ये रीजनिंग है, रीजनिंग में आपको वेरियस तरीके की नंबर सीरीज देखने को मिलती है, जो कि कई बार आपके मैथमेटिकल अप्रोच से सॉल्व नहीं होती है, वहां पे आपको दे देगा ऐसे कई बार। जैसे हमने कहा वन वन टू, फिर हमने कहा थ्री थ्री, फिर उसके बाद हमने कहा फाइव फाइव, फिर हमने कहा सेवन सेवन, फिर हमने कहा नाइन इलेवन, और नेक्स्ट टर्म आपको बताना है। अब आप टेंशन में आ जाएंगे, आप इसको अगर मैथ से सॉल्व करते रहेंगे तो आप सॉल्व ही करते रह जाएंगे, लॉजिक आप पिक नहीं कर पाएंगे। क्लियर? तो यहाँ पे अगर मैं आपको डायरेक्टली लॉजिक की बात करूं तो देखिए यहाँ पे आपको दो अलग अलग लॉजिक लगाना है, यानी कि आपको फर्स्ट डिजिट अलग कंसीडर करना है और सेकंड डिजिट को अलग कंसीडर करना है, तब तो आप इस क्वेश्चन को हल कर पाएंगे, अदरवाइज आपसे ये हल होने वाला नहीं है। यानी कि एक के बाद तीन, तीन के बाद पाँच, पाँच के बाद सात, सात के बाद नौ, यानी कि हम यहाँ पे बात कर रहे हैं किसकी, ऑड नंबर्स की। हम बात किसकी कर रहे हैं, हम बात कर रहे हैं ऑड नंबर्स की। क्लियर? जबकि हम नेक्स्ट टर्म की बात करें तो दो के बाद तीन, पाँच, सात, फिर ग्यारह, यानी कि यहाँ पे हम बात कर रहे हैं किसकी, तो यहाँ पे हम बात कर रहे हैं प्राइम नंबर्स की, यानी कि अभाज्य संख्याओं की। क्लियर? तो ये हो गया आपकी विषम संख्या और यहाँ पे हो गई आपकी अभाज्य संख्या। तो इस प्रकार से भी आपको सीरीज देखने को मिल सकती है। तो आप जितना ज्यादा क्या करेंगे, प्रैक्टिस करेंगे, उतना ही आपके लिए बेहतर होगा। बात कर लेते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की। तो यहाँ पे आप क्या करना है, सिंपली आपको चौबीस, बीस, फिर यहाँ पे हो गया बारह, यहाँ पे हो गया आठ, यहाँ पे हो गया चार, इन दोनों का डिफरेंस क्या है, एक्स। क्लियर? तो 24 में माइनस चार की बीस आ गया, फिर यहाँ पे 12 में भी माइनस चार हो रहा है, आठ आ गया, यहाँ माइनस चार हो रहा है, तो यानी कि यहाँ भी क्या होगा, माइनस चार। तो यहाँ का डिफरेंस x, यहाँ का डिफरेंस y, यानी कि 20 में से चार घटाओगे तो 16 और 16 में से चार घटाओगे तो 12, जो कि आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है। तो क्लियर, यानी कि यहाँ पे 16 जो प्लेस वैल्यू होती है वो किसकी होती है, तो वो होती है आपकी पी की प्लेस वैल्यू। तो देखा आपने यहाँ पे कि मोस्टली जो क्वेश्चन थे उसको हम लोगों ने कैसे डिफरेंस लेकर के सॉल्व किया। जैसा कि यह था आपके आज के सेशन का लास्ट क्वेश्चन। तो आपको करना क्या है, आपको हर एक सेशन में इसी प्रकार से जुड़ करके सेशन को लाइक करना है, शेयर करना है और ज़्यादा से ज़्यादा क्या करना है, नंबर ऑफ क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करना है, जिससे आप अपने एक स्थान क्या कर पाएँ, सुनिश्चित कर पाएँ। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट नेक्स्ट सेशन में। आज के लिए इतना ही, थैंक यू.
CGPSC की संपूर्ण तैयारी के लिए Competition Community के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और डेली अपडेट्स के लिए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।